एमपी में का बा? अरे मामा गैंग परदेसवा के गंभीर बीमारी बा, सर्वे कहत बा मामा के विदाई के तैयारी बा।
आपने बताया कि आपने डेढ़ सौ गीत लिखे हैं अब तक, FIR कितनी हुई अब तक?
हम्म, ये दिलचस्प है।
जहाँ चुनाव होते हैं आप बरसाती मेंढक की तरह पहुंच जाती हैं और अपना का बा का बा गाने लगती हैं।
चुनाव का टाइम ना बहुत सेंसिटिव टाइम होता है। यही एक टाइम है जब नेताजी अपने बड़की बड़की गाड़ी से और फॉर्चूनर से करियक्का शीशा नीचे करके कहते हैं हमको वोट दीजिएगा।
देश भी तो एक परिवार है, तो उसका भी दबाव है क्या?
कुछ लोगों ने मुझे ये कहा कि ये बाबा से डर गई। मुझे जो कहना होता है मैं एकदम डंके की चोट पे वो बात कह देती हूँ। BJP वाले बुलाएं न जाए तो कहिएगा।
मतलब BJP के कार्यक्रम में जाने तैयार है मध्य प्रदेश में?
बिल्कुल बिल्कुल जाऊंगी।
बिहार में सरकार बदल गई तो अब नेहा सवाल नहीं करती।
चोरी चकारी हिंसा अपहरण के सुगबुगाहट बा, अरे हमारा तो लगाता भैया जंगल राज के आहट बा। बताइए कौन इतना खोल के लिख रहा है जी।
Vikas Divyakirti जो Drishti IAS के फाउंडर हैं, उन्होंने कहा ये निरा जो है कोइंसिडेंस है, उनकी नौकरी एक दिन पहले जा चुकी थी और बाद में नोटिस आया।
झूठ बोल रहे हैं। अरे उनसे कहिए कि हाँ दिखा दे कब हुआ था, तो मैं दिखा दूं कि हाँ किस दिन मुझे नोटिस आया था।
आपको पुलिस के नोटिस आते हैं, बुलडोजर चलने की नौबत आ जाती है, नेता पर्सनली आपकी फोटो वायरल करते हैं।
एक लड़की जब सवाल पूछ दे रही है तो आपको इतनी दिक्कत क्यों हो रही है? तो मैं एकदम ऑन कैमरा ये बोल रही हूँ कि Rajasthan में का बा भी जल्द आ रहा है।
आपकी और हिमांशु की लव स्टोरी क्या है?
लव स्टोरी ये था ना कि हम और हिमांशु जो है यही प्रगति मैदान में आज दोनों लोग किताब खरीदने नहीं गए थे। <laughs> हाय अब तो मैं घर से बाहर नहीं जा सकती ना, मेरे फेस पे पिंपल आ गए हैं। मेरे चेहरे को लेकर के भी लोग ट्रोल करते हैं, वो कहते हैं मर्द जैसी दिखती है।
आप नोटिस की बात कर रही हैं, वो अवैध था, आप, अब मार्कंडेय काटजू से मिली थी उसके लिए?
उनका जो पहला रिएक्शन था, उन्होंने वो नोटिस का जो कॉपी था उसको ऐसे पढ़ा और उन्होंने कहा दरोगा अनपढ़ था क्या?
भोजपुरी में लगता है कि औरतों का किस तरह का चित्रण कर दिया गया है।
अपनी माँ का कोई लहंगा रिमोट से उठाएगा और चोली खोलेगा? एक लहंगा, एक चोली, लिपस्टिक, काजल, बिंदिया टाइप की चीज़ हटा दिया जाए तो भोजपुरी एक गाना रेडी होने में मुझे लगता है कि बरसों लग जाएंगे और वो रेडी नहीं हो पाएगा। डांस बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन अपने बिहार में डांस करती हो और वो जिस नज़र से देख लेगा भाई, बस। यहाँ सच में मुझे लगता है मैं मेरे मौसी के घर आ गई हूँ। मैं इतनी बार यहाँ पे आई हूँ और इतना प्यार मुझे मिलता है हर किसी से, मतलब तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है।
नमस्ते, मैं अविचल दुबे, News Tak के इस मंच में आप सभी का इस्तकबाल करता हूं। देश में सियासी माहौल बना हुआ है, पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं और फिर चार एक महीने बाद देश में आम चुनाव होंगे। आज मंच पर जो हमारे साथ मौजूद हैं वो कोई सियासतदान तो नहीं है, लेकिन साहित्य से सियासी जो है लगाव उनका ज़्यादा है। आज हमारे साथ इस मंच पर हैं Neha Singh Rathore. नेहा, आपका बहुत सारा स्वागत है। और मैं शुरू से शुरू करता हूं तो सबसे पहले आप एक लाइफ जर्नी बता सकती हैं, क्योंकि हर दर्शक को नहीं पता होता है। आपने जहां से शुरू किया, आप बता दीजिए कि आप ऐसे ही सियासी हो गए या कुछ और उद्देश्य था।
ठीक है, मैं शुरू से ही शुरू करती हूँ। मैं बिहार से हूँ और मुझे बड़ा यहाँ आके अच्छा भी लगता है, मैं ये बता दूँ। सच में पता नहीं है कैमरे पे बोलना चाहिए या नहीं, मुझे नहीं पता, और नहीं बोलना चाहिए तो आप लोग एडिट कर लीजिएगा, पर यहाँ सच में मुझे लगता है मैं मेरे मौसी के घर आ गई हूँ। मैं इतनी बार यहाँ पे आई हूँ और इतना प्यार मुझे मिलता है हर किसी से, मतलब तो ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है। हाँ, जर्नी मेरी ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है या फिर इतना अनुभव नहीं है अभी मेरे पास कि मैं ये बताऊँ कि ये भी हुआ मेरी लाइफ में, वो भी हुआ, पर जो कुछ भी है मैं वो ज़रूर आपसे साझा करना चाहूँगी। मैं बिहार से हूँ और मेरी पढ़ाई लिखाई भी वहीं बिहार में ही हुई। बाद में फिर मैंने ग्रेजुएशन किया कानपुर विश्वविद्यालय से। 2018 में मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, मैंने बीएससी किया। मुझे ये समझ में आया कि जो पढ़ाई मैं कर रही हूँ, मुझे लगता है ये शायद मेरे लिए नहीं है। वो अलग बात है कि तब हम बच्चे होते हैं ना, अभी भी हम छोटे ही हैं, 26 साल ही मेरी उम्र है, लेकिन तब हम और छोटे थे और डिसाइड कर पाना कितना मुश्किल होता है ना, घर वाले और बड़ा भैया हो तो और भी ज़्यादा, तुमको यही करना है, तुमको यही करना है। वो प्रेशर मेरे ऊपर भी था। भैया ने बोला बीएड कर लो। अच्छा, हम बीएड को लेकर के मैंने इतनी बार बोल रखा है ना कि मेरी भौजाइयाँ मुझसे नाराज़ हो गई हैं, क्योंकि मेरे घर में सारी बुआ लोग बीएड कर रही हैं, सारी भौजाइयाँ बीएड कर रही हैं, मेरी बहनें बीएड कर रही हैं, जिसको देखो वो बीएड ही कर रहा है। मुझे बीएड से एकदम ऐसे नफरत सा हो गया, तो मैंने कहा बीएड नहीं करेंगे, पढ़ाई लिखाई भले ही छोड़ दें, बीएड नहीं करेंगे। हाँ, मतलब उसका कोई मतलब भी नहीं है। 4 साल की मेरी एक बुआ है, उनकी बेटी है, वो कभी नहीं पढ़ाई करती हैं, बच्ची को ही संभालती हैं, लेकिन वो भी बीएड करे। मुझे लगा ऐसा पढ़ाई कैला का कोनो मतलब नहीं है।
चार साल की बुआ है कि बेटी है?
<laughs> चार साल की उनकी बेटी है और उनकी शादी को हो गए होंगे 10-12 साल जो भी, लेकिन मैं मैंने ये देखा है कि पढ़ाई लिखाई से उनका कोई वास्ता नहीं है, वो सारा दिन बच्चे को ही संभालती हैं, फिर भी वो बीएड एडमिशन हो गया है, एग्ज़ाम देने जा रहे हैं टाइप की चीज़ें, तो वो मुझे नहीं करना था। लेकिन अब बड़ा मुश्किल हुआ कि अब वो नहीं करना है तो करना क्या है। फेसबुक पे आप गाना तो नहीं गा सकते ना, वो तो आपका फ्यूचर नहीं है ना, घर वाले कैसे यकीन कर लें कि यही आपका करियर है और इसमें ही आप कुछ करने वाली हैं। लेकिन मैं शुरू से ही बहुत उदंड रही हूँ और मुझे इस चीज़ को स्वीकार करने में कोई हर्ज नहीं है।
नहीं, हमें पता है, देश को पता है।
पता है।
<laughs>
अच्छा प... <laughs> हाँ, मैं मैं कह सकते हैं कि हाँ, बदमाशी करती थी मैं, एकदम किसी की बात नहीं सुनना, मम्मी बाल पकड़ के मुझे मारती थी तभी भी मैं उनकी बात नहीं सुनती थी। हाँ, बिहार में कहा जाता झोटा पेर देव तोहार, तभी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो मैंने कहा कि मैं तो गीत गाऊंगी, तो मेरा भाई डर ही गया, क्योंकि यूपी बिहार में गीत गाना सिर्फ गीत गाना नहीं होता है, उसको उसका एक और भी नज़रिया है, है ना। हालांकि डांस बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन अपने बिहार में डांस करती हो, और वो जिस नज़र से देख लेगा भाई, बस अब पढ़ लीजिए कि वो क्या कह रहा है, तो वो बड़ा मुश्किल है। गीत गाती हूँ, गीत गाना बजाना कोई काम नहीं होता है। मैंने गीत एक गाया और तब मेरे पास फेसबुक प्रोफाइल था, मैं पेज का मतलब 2020 से पहले 2019 की बात है, मैं नहीं जानती थी सचमुच कि पेज क्या होता है, यूट्यूब चैनल क्या होता है। सोशल मीडिया के नाम पे वही बस एक फेसबुक प्रोफाइल था जिस पे 50 लोग मेरे ऐड थे, 5-10 लाइक्स आते थे, 2-4 कमेंट अपने मतलब गिन के गिनती के लोग थे। वहाँ पे मैंने एक गीत अपलोड किया। पहला गीत जो मैंने गाया था वो राम जी का विवाह गीत था, ऐसे करके। तो मुझे तो बड़ा अच्छा लगने लगा, छोटा बच्चा उसको कमेंट भी मिल रहा है, अच्छा अच्छा वाह नेहा बहुत अच्छा गा रही हो। बाद में जो चीज़ें हुई मैं उस पर भी अभी बात करूँगी, लेकिन ये शुरुआत हुई, ठीक है। घर में भाई को लगा कि ये तो मतलब चलेगा नहीं ऐसे, तो इसका बियाह कौन करेगा, बीएड नहीं करेगी तो। <laughs> हाँ, मतलब ऐसा ही समझिए कि बियाह करना है तो बीएड करना बहुत ज़रूरी है ना। बताने में भी अच्छा लगता है अगुआ को, लड़की बीएड कैले बियाह, तनी तिलक में तनी कम बेसी हो जाई का, <laughs> आगे चल के हो सकेला मास्टराइन बन जाए, तनी तिलक दहेज में कम कर ला। तो अब भाई मेरे पास तो बीएड है नहीं, अब बस खाली ग्रेजुएट है लड़की। तो मेरे भाई ने मेरे बचपन में जो मेरे को ट्यूशन पढ़ाते थे, उनका नाम अनिल सर है, उनको बुलाया और भी एक दो लोग, जैसे खाप पंचायत लगता है ना मेरे घर में, वैसे ही गोलमेज सम्मेलन टाइप का, बीच में मैं बैठी हूँ ऐसे करके सब लोग, हाँ तो तुम करना क्या चाहती हो, जो भी पूछा, ढीठ तो मैं इतनी कि मैं अपने सर से भी ना डरूं। भैया को ये लगा ना दबाव बनाने के लिए आया था कि अनिल सर बोल देंगे तो ये तो मान ही जाएगी। तो अनिल सर ने भी बोला कि क्या करना चाहती हो। अच्छा वो भी देख लिए थे कि अब ये बड़ी हो गई है, अब वो छोटी बच्ची नहीं रही जिसको थप्पड़ मार के मैं अपनी बात मनवा दूं, अब तो ये झगड़ा कर लेगी मुझसे भी। तो उन्होंने कहा क्या करना चाहती हो, मैंने कहा मैं गीत गाना चाहती हूँ और मैं यही करना चाहती हूँ। बहुत सारे लोगों ने बोला कि इसमें करियर नहीं है और ये ठीक बात नहीं है। और एक बात पता नहीं, मैं बार बार ये बात बोल रही हूँ कि हाँ हमारे यहाँ ऐसा चलता है, राजपूत की लड़की गीत गाएगी, हाँ ये चलता है, गीत गाने वाले तो पता नहीं कहाँ से आते हैं, <laughs> ऐसा कहा जाता है हमारे, तुम गीत तुमको अच्छा नहीं लगेगा, ये ऐसी चीज़ें रही। लेकिन मैंने शुरू किया, मैंने पहला गीत जो लिखा, अभी कल भी एक जगह मैं गई हुई थी, बड़ा, बड़ा ही प्रतिष्ठित एक पत्रिका है, हाँ हाँ, वहाँ पे मुझे बुलाया गया था, तो उस भी इस पे बात बात करने के लिए ही बुलाया गया था।
हंस।
तो मैंने वहाँ पे भी बताया कि मैं कोई ऐसे पैदा होकर के ये मैंने नहीं सोचा था मैं लेखिका बनूंगी, मैं गायिका बनूंगी, सच में मुझे नहीं पता। अगर ऐसा पता होता तो मैं Science ना पढ़ रही होती। तो मैंने ग्रेजुएशन तो मैंने तो बीएससी किया हुआ है, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था। और पता नहीं एक दिन अचानक से मेरे मन में एक गीत आया, हमरा प्रेम के निशानी दिखाई द पिया, शौचालय बनाई द पियाना। हाँ, वो इसलिए था क्योंकि मेरे गांव में एक रोड है और आप लोग अगर गांव देहात के होंगे तो रिलेट कर पाएंगे इस चीज़ से। सुबह शाम औरतें, बच्चे, पुरुष जो भी हैं, जिनके घर में शौचालय है वो भी, जिनके घर में नहीं है तो उनकी तो मजबूरी है, लोटा लेके उसी रोड पे, उसी रोड पे बैठे आते आप। एक तो क्या ही मैं आपको बताऊं, अजीब सा वो एक माहौल बना रहता है, सुबह शाम जाओ तो इतनी गंध आएगी ना कि उस रास्ते आपको आने का मन नहीं करेगा। तो मुझे लगा कि क्या कर सकती हूँ मैं ऐसे लोगों को जागरूक करने के लिए। अच्छा, उस टाइम पे स्वच्छ भारत मिशन बड़ा ज़ोर शोर पे था, तो मैंने एक गीत लिखा यही वाला, हमरा प्रेम के निशानी दिखाई द पिया, शौचालय बनाई द पिया ना, और इसको अपलोड किया। तो तब वही फेसबुक प्रोफाइल था, लोगों ने कहा कि बड़ा अच्छा लिखी हो गाना तुम, तुमने खुद से लिखा है क्या? मैंने बोला हाँ मैंने खुद से लिखा है। तो लिखो ना, और बेरोजगारी पे गीत लिख सकती हो। तो ये बड़ा वो कमेंट, आदमी कहता है ना सोशल मीडिया ये है वो है, सोशल मीडिया के लोगों को हल्के में ही लिया जाना चाहिए टाइप की, लेकिन नहीं, वहाँ पे जो लोगों ने कमेंट किया उस कमेंट ने मुझे इतना मोटिवेट किया कि आज जो कुछ भी मैं कर रही हूँ, हाँ मैं कह सकती हूँ कि उसका कुछ परसेंट योगदान जरूर है कि हाँ तुम अच्छा कर रही हो, करो ना, हम तुम्हारे साथ हैं। तब तक मेरे को कोई नेगेटिव कमेंट नहीं आते थे, क्योंकि वो गाना बड़ा ही एक इशू पे था और उस तरीके से किसी की आलोचना नहीं थी, बस एक जागरूक करने के लिए था। तो लोगों ने कहा कि बेरोजगारी है, बेरोजगारी पे गीत लिखो तो जाने गीत लिखती हो। तो बस वो एक मोटिवेशन मिला, वहाँ से गीत लिखना शुरू किया और तीन साल हो गए, मुझे लगता है डेढ़ सौ गीत मैंने लिखे होंगे। ज़्यादातर उसमें बेरोजगारी, महंगाई, किसानों की समस्या, मजदूरों की समस्या पे गीत लिखा है, संविधान के मौलिक अधिकारों के गीत लिखे हैं मैंने। तो चल रहा है, मुझे बहुत प्यार मिला और सच में मुझे कोई आइडिया नहीं था। लोगों ने कहा कि बताओ तुम्हारा गाना तो कोई और शेयर करके पैसा कमा रहा है, तुम भी यूट्यूब चैनल बनाओ ना। तब मैंने यूट्यूब चैनल बनाया। लोगों ने कहा पेज बनाओ, मैंने कहा कैसे बनता है महाराज, मुझे नहीं पता। अच्छा सच में मुझे कई सारे लोग इसको देखेंगे भी, आज भी बच्चों को लगता है कि सच में यूट्यूब से पैसा कमाया जा सकता है। तो हाँ भाई, मुझे भी यही लगता था, अभी सब झूठ बोलते हैं, यूट्यूब से कोई पैसा वैसा नहीं कमा सकता है। पर हाँ वो, वो होता है, एडसेंस से उसके पैसे आते हैं। और तब मैं एक ग्रेजुएशन करने वाला बच्चा जिसको मेरी मम्मी पंद्रह रुपया फुचका खाने के लिए नहीं देती थी, उसको लगता था कि बाजार में फुचका खाने वाली लड़की, गोलगप्पा खाने वाली लड़की को अच्छा नहीं माना जाता है। तो तब तो मेरे पास कुछ पैसे वैसे थे नहीं, तो है ना, तो एक रोजगार का भी जो कह लें तो अच्छा है। अभी मुझे बहुत प्यार और सम्मान मिला है, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
आपने बताया कि आपने डेढ़ सौ गीत लिखे हैं अब तक, FIR कितनी हुई अब तक?
हम्म, ये दिलचस्प है। एमपी में अभी मेरे खिलाफ चार चार FIR दर्ज है, जौनपुर में एक है, यूपी वाला तो पता ही है, मुझे अवैध नोटिस भेज दिया जाता है। तो है ऐसे ही, अब तो मुझे लग रहा है कि अब गिनना थोड़ा मुश्किल होगा, <laughs> अब इतने FIR अब हो रहे हैं।
आप नोटिस की बात कर रही हैं, वो अवैध था, आप मार्कंडेय काटजू से मिली थी उसके लिए?
हाँ मैं आपको बता रही हूँ। देखिए क्या है ना कि बहुत कानूनी प्रोसेस तो मुझे मालूम नहीं है कि क्या होता है। सच में मेरे को नोटिस आया ना। अच्छा कुछ और इसमें मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताना चाहूँगी।
पता नहीं लोगों लोगों को तो यही लगता है। जब मैं गई थी, एक इंटरव्यू भी था लखनऊ में मेरा, तो उसके बाद से वो चीज़ें काफ़ी वायरल भी हुई थी। कुछ लोगों ने मुझे ये कहा कि ये बाबा से डर गई और इसके कारण ये बीमार होकर हॉस्पिटल चली गई। सबसे पहले मैं इस चीज़ को बता दूं, इसके बाद मैं बताऊंगी कि मैं मार्कंडेय काटजू सर तक मैं कैसे पहुंची। मुझे सच में कोई आइडिया नहीं था, मैं पहले से ही बीमार थी, ठीक है, और बीच में ये नोटिस आया और Delhi में इतना सारा पुलिस के साथ वो लोग आए, ठीक है, कानपुर देहात से, और झूठ बोल करके पहले मेरे हस्बैंड हिमांशु को ऐसे कॉल किया कि आप तो यूपीएससी के बच्चों को कोचिंग कराते हैं ना, हमें पता है, आप थोड़ा हमें भी गाइड कर दीजिए, ये पुलिस के लोग बोल रहे हैं, आप थोड़ा हमें मोटिवेट कर दीजिए, आपसे मोटिवेशन चाहिए। तो हिमांशु ने बोला कि कोई ऐसा है? मैंने कहा कौन ऐसे मोटिवेशन मांगता है यार, और बुला कहाँ रहे हैं पता नहीं, कोई नेहरू विहार का कोई जंगल झाड़ है। मैंने कहा तुम वहाँ मोटिवेट करने जाओगे, कहीं कैफे सैफे में बुला लो, वहाँ भी, भी मोटिवेट किया जा सकता है, तो वहाँ तो मतलब वो बड़ा अजीब था। तो मैंने कहा नहीं हिमांशु कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, हमसे बात कराओ। तो फिर बात नहीं कर रहे थे, वो फ़ोन स्विच ऑफ कर दिया। अच्छा मतलब वो टोटली ऐसे ट्रीट कर रहे थे जैसे हम कोई बहुत बड़े क्रिमिनल हों, कहीं हम भाग न जाएं, वो एकदम मुझे घेर लेना चाहते हैं। तो फिर शाम ज़्यादा हो रही थी, रात ज़्यादा हो रही थी, आठ नौ बज गया। तो फिर हमने एक बार कॉल किया, मैंने कहा अब कहा बताइए आप कौन बोले, बिना परिचय के महिला पुलिस थी। अच्छा तब और मोटिवेट करने में थोड़ा मुश्किल था ना। <laughs> मैंने कहा नहीं ऐसे तो नहीं जा सकते हो। तो फिर उन्होंने बताया कि हम कानपुर देहात से हैं और हम हमारी पूरी टीम आई हुई है, आप लोग हमें परेशान मत करिए। मैंने कहा हमने आपको कैसे परेशान किया, आपको हम बुला रहे हैं, आप मिलने नहीं आ रहे। मैंने कहा एक तो पहले मैं नहीं जानती कि आप महिला हैं कि पुरुष हैं, अब ऐसे मुझे क्या पता कि आप कॉल पे कौन बात कर रहे हैं, और मैं अपने पति को जंगल झाड़ में मोटिवेट करने के लिए नहीं भेजना चाहूँगी, आपको आना है आइए, किसी कैफ़े में बैठ करके बात बात कर लेंगे। तो उन्होंने फिर बताया कि जो भी है ऐसा है, आइए नोटिस पकड़ाना है। तो नोटिस लेके आए। अच्छा जहाँ पे जिस सोसाइटी में हम रहते हैं, मैं आपको ये चीज़ वो बता रही हूँ जिसको सोच के मैं अभी भी इमोशनल हो जाती हूँ, मेरे सच में हाथ कांपने लग जाते हैं। वहाँ पे लगभग दस गार्ड रहते हैं हमेशा, और मैंने जब भी देखा है यूपी बिहार से ही हैं वो जो भी गार्ड की नौकरी वहाँ पे करते हैं, और वो मुझे जानते हैं, वो मेरे गीत को पसंद करते हैं। आते जाते हम लोगों का हाय बाय होता, भैया कैसे हैं, ठीक हैं, वो भी दीदी नमस्ते आप कैसी हैं। वो पहली बार ऐसा हुआ कि उन लोगों ने मुझे एकदम संदिग्ध की नज़र से देखना शुरू किया। मैं कहती हूँ ना इस चीज़ का खामियाजा कोई नहीं, मतलब क्या क्या भरपाई है इस चीज़ की, कैसे आप भरोगे उस चीज़ को, जो उस नज़र से उन लोगों ने मुझे देखना शुरू किया, भाई इस लड़की को हम लोग पसंद करते हैं या इसके गीत सुनते हैं, ये तो कोई संदिग्ध कैरेक्टर की लड़की है। और ये लोग उसके बाद पूरा सोसाइटी के लोग आना शुरू किए, भाई पुलिस वुलिस तो आ जाते हैं, तो ऐसे ही लोगों को लगता है कि कोई बहुत बड़ी बदमाशी कुछ किसी ने कर दिया है।
वहाँ के लोग चोर उचक्कों की तरह देखना हम दोनों को शुरू किया, है ना, एकदम ये लोग कौन है, कौन है ये गार्ड में, पता नहीं, हाँ होंगे, हाँ है। वो मैं सब कुछ नोटिस कर रही हूँ और मेरे लिए वो बहुत ही अजीब सा था। मैंने कहा हिमांशु ये क्या हो रहा है हमारी लाइफ लाइफ में, ये सब चीज़ों के लिए मैं बिल्कुल नई थी, मैंने ये कभी देखा नहीं था। शायद अब दोबारा हो तो मैं इतनी कॉन्फिडेंट हो चुकी हूँ कि हाँ मैं बता सकूँ कि भाई ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन तब मैं एकदम डर गई थी, बीमार भी थी। और उसके बाद शाम होते होते फिर मीडिया से भी कॉल आने लगा, फिर बातचीत, अच्छा इंटरव्यू देने में भी बड़ी ऊर्जा जाती है, बातचीत करने में भी, एकदम सही बात है। शाम होते होते एकदम से मैं ब्लैक आउट हो गई, एकदम से मैं गिर पड़ गई कहीं। बाद में लोगों ने कहा, तो फिर मुझे लगा कि भाई मुझे किससे बातचीत करनी चाहिए। तब मार्कंडेय काटजू सर के पास हम गए, मैंने बत, मैंने उनसे कहा कि भाई ये ये अब उनसे ज़्यादा जानकार मुझे कोई नहीं लगा कि हाँ भाई वो तो चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं तो उनको ज़्यादा आइडिया है, तो मैं उनके पास लेके गई। उनका जो पहला रिएक्शन था, उन्होंने वो नोटिस का जो कॉपी था उसको ऐसे पढ़ा और उन्होंने कहा दरोगा अनपढ़ था क्या, तुमको नोटिस देने चला आया, 160 सीआरपीसी बिना FIR दर्ज किए तुम्हें नोटिस ही लेके चला कैसे आया। उन्होंने बोला ये अवैध है, ये अवैध है, ये नहीं चलेगा। तो वो एक डराने धमकाने की उनकी कोशिश थी। अच्छा उनको ये लगा होगा जो मुझे लगता है, गांव देहात की एक लड़की है, 25-26 साल उम्र है, भोजपुरी भाषियों को तो वैसे भी हल्के में लिया जाता है, वो कितनी भी गंभीर बात कर लें तो लगता है कि अरे वही सब है, ठीक है। तो उनको ये लगा होगा कि डरा देंगे, थोड़ा धमका देंगे, पुलिस दरोगा जाती। अच्छा अंबेडकर नगर जहाँ पे मेरा ससुराल है वहाँ पे भी एक माहौल क्रिएट हो गया। अच्छा मेरी शादी को 9-10 महीने ही हुए थे उस टाइम, यूपी बिहार में नई नई शादी हुई है, घर में पुलिस दरोगा, तो गांव वाले समाज वाले भी ताना मारने पहुंच जाते हैं, हाँ बड़का हीरोइन से बियाह के। अच्छा आपको पता है उधर हमको कहते हैं हीरोइन से बियाह कर किए हैं ना, अब देखो अब आएगा मजा, बड़का हीरोइन से बियाह किए हैं, शादी को 8-9 महीने हुए नहीं कि पुलिस दरोगा बुला रही है, अरे घर तोड़वाएगी, बुलडोजर गिरवाएगी, बुलडोजर चलवाएगी घर पे। अरे मेरे ससुर जी को भी लोग इस तरीके से बोलने शुरू हो गए। हाँ ये होता है, वो अलग बात है कि मेरे से मेरे से सामने से ऐसे कोई नहीं बोलता है, लेकिन सुनने में वहाँ पे मेरी मौसी सास है वो बता रही थी, बिटिया फलाने का भौजी फलाने का चाची ऐसे ऐसे कहत रही। मैंने कहा जायदा कहे दा, कहे वाला कहत रहेला। तो बड़ा वो था मेरे लिए, वो सब कुछ पहली बार संभाल पाना कि भाई सच में मेरे ससुराल वाले क्या सोचेंगे, मैं उनके सिर पे बोझ तो नहीं बन गई हूँ। पर ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। मेरे ससुर जी चाहे मेरे घर में 2-3 जो लोग हैं, मेरे हस्बैंड, वो बहुत अच्छे हैं, बहुत सपोर्टिव हैं, उन लोगों ने मेरा साथ दिया और शायद इसी की बदौलत मैं कॉन्फिडेंट भी हूँ। अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता कि मैं बोल पाती या फिर इतना बोल्डली अपनी बात रख पाती।
आपने एक बात कही कि परिवार में काफ़ी दबाव रहता है हर तरह की चीज़ों पर, और मतलब आपने दरअसल वो अपने लिए नहीं कहा, दरअसल एक माहौल के लिए कहा है, समुदाय के लिए कहा। सही बात है। देश भी तो एक परिवार है, तो उसका भी दबाव है क्या?
मेरे ऊपर दबाव, देखिए एक लेखक जो है ना इतना दबाव नहीं लेता है, इतना दबाव लेगा तो फिर वो अपनी बात कह नहीं पाएगा। मैं कल की ही बात आपसे बताऊं, बताऊं कि ना बताऊं, अब तो मैंने फ़ोटो भी अपलोड कर दिया तो सब सबको पता ही चल जाएगा कि संचालक कौन था, तो छोड़िए जाने दीजिए, मैं तो वैसे भी लफड़ा।
नहीं, बताइए बताइए।
<laughs> अरे मतलब बात ऐसी है ना, जैसे आपने कहा कि दबाव वाली बात, तो कल भी बातचीत हो रही थी हमारी, तो संचालक महोदय ने कहा, मैंने कहा कि ठीक है, मतलब ऑडियंस के बीच से है कि कुछ गीत सुनाओ, मैंने कहा ठीक है मैं गीत सुनाती हूँ, तो उन्होंने कहा बिना नाम लिए गीत सुनाओ। साहित्यकारों की बैठक है और इतना डरता है साहित्यकार महाराज कि उनका नाम मत लिहा, उनकर बात मत कहिए, इतना वो लोड नहीं लेता है। तो मैं जस्ट ये कह रही हूँ आपसे कि मुझे नहीं दबाव महसूस होता है इतना, मुझे जो कहना होता है मैं एकदम डंके की चोट पे वो बात कह देती हूँ। बाकी हाँ, पूरा कोशिश किया जाता है कि तुम लोड लो, तुम डिमोरलाइज हो जाओ, पर मैंने कभी लोड नहीं लिया।
पंद्रह मिनट से ज़्यादा हो गए हैं नेहा, अभी तक कोई गीत नहीं आया है।
गीत नहीं आया है, हाँ हाँ, तो आप गीत सुनना चाहते हैं? मैं सर आपको एक बात थोड़ा सा बता दूं, अगर मेरी आवाज़ थोड़ी ख़राब जाए तो आप लोग भी माफ़ कीजिएगा, मेरे को थोड़ा सर्दी जुकाम सा हो गया है।
नहीं, आपके बोल जो हैं वो बैलेंस कर लेते हैं ना।
<laughs> मैं आपको एक गीत सुनाती हूँ जो मैंने प्रसूता स्त्री के लिए गीत लिखा था। वो एक सोहर है, और क्योंकि मैं भोजपुरी लोकगीत गाती हूँ तो थोड़ा सोहर वोहर भी चलेगा। उसकी थोड़ी भूमिका बना दूँ क्यों मैंने लिखा था उस गीत को। अ, कोरोना काल में एक प्रसूता स्त्री ने, मतलब एक मजदूर की पत्नी ने बीच सड़क पे एक बच्चे को जन्म दिया था। उसके बाद एक सौ पैंसठ किलोमीटर की पदयात्रा करके ऐसे घर आई थी, तो उसके लिए मैंने सोहर लिखा था। मुझे पता था उसके लिए कोई सोहर नहीं गाने वाला है। हम्म, अरे उठला दरदिया कमरिया में, बीचे रे बजरिया में हो, ललना लाज लागे हमारी नजरिया में, देखे लोग बजरिया में हो। अरे अटकल परान अध जल में, और सभावा सकल में न हो, ललना गाढ़े विपतिया के पाल में, होरीला जनम ले।
क्या बात। नेहा, आपने शुरुआत में ही कहा हमारी इस बातचीत के कि अभी तो हम बच्चे ही हैं और अभी ज़्यादा अनुभव नहीं है, लेकिन इस बचपने में और कम तजुर्बे में ही आप विद्रोही के तौर पर सोशल मीडिया पे वायरल होती हैं। देश के अलग-अलग इलाकों में आपके खिलाफ FIR हो चुकी हैं, आपको पुलिस के नोटिस आते हैं, बुलडोज़र चलने की नौबत आ जाती है, नेता पर्सनली आपकी फ़ोटो वायरल करते हैं और आप उनके जवाब देती हैं। तो जब बचपन में ही ये लक्षण हैं तो आगे जाके नेहा के क्या इरादे हैं?
<laughs> पता नहीं, अब तो अब चल रहा है धीरे धीरे, पता नहीं आगे क्या होगा, आगे का मुझे नहीं पता। लेकिन ना जो आप ये बात कह रही हैं, जो पर्सनल फ़ोटो वाली सारी जो चीज़ें हैं, मुझे एक बात, मैं हमेशा इस बात को कहती रही हूँ कि मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आता है। बड़े बड़े रैलियों में बड़े बड़े नेताजी लोग बात करते हैं कि भारत जो है एक लोकतांत्रिक देश है, एक लोकतांत्रिक देश है, हम संवैधानिक मूल्यों में विश्वास करने वाले लोग हैं लोग हैं। ये सब चीज़ें कहाँ हैं यार? अगर भारत एक लोकतांत्रिक देश है जहाँ पे हमें वोट करने का अधिकार है, तो हमें सवाल करने का भी तो अधिकार है ना। हम आपको वोट दें क्यों? और वोट अगर हम दे रहे हैं, मतलब हम आप पे विश्वास कर रहे हैं, हम आपको अपना नेता मान रहे हैं, उसके बदले में आपने हमें कुछ वादे किए हैं, हमको लग रहा है कि हाँ आप कर सकते हैं पूरा, तो हमने आप पे भरोसा किया है, तो सवाल तो करेंगे ना कि वो वादे पूरे नहीं हुए। बेरोजगारी है, महंगाई है, पलायन है भाई। पूरा बिहार का टीम यहाँ Delhi में ऑफिस बना हुआ है, बिहार में क्यों नहीं है? छठ दिवाली में आप लोग भी घर नहीं जा पाते हैं, है ना? रोते हैं ना बैठ करके, अभी तो मेरी बात हो रही थी। तो क्या है ये? और हमारे जैसा आदमी एक गीत लिख देता है, सरकार से सवाल पूछ लेता है, थोड़ी आलोचना कर देता है। आलोचना लोकतंत्र का साबुन है। हिमांशु ने एक बड़ी अच्छी बात कही थी, हम लोग आपस में ऐसे डिस्कशन करते रहते हैं, तो होते रहना चाहिए ना। फिर एक लड़की जब सवाल पूछ दे रही है तो आपको इतनी दिक्कत क्यों हो रही है?
आपके ऊपर इल्ज़ाम लगता है कि जहाँ चुनाव होते हैं आप बरसाती मेंढक की तरह पहुँच जाती हैं और अपना काबा काबा गाने लगती हैं।
हाँ, ये एकदम ठीक बात है। मुझे लगता है कि बरसाती मेंढक अभी का जो दौर है ना, इस सारे चाटुकारों को बन जाना चाहिए। अगर बरसाती मेंढक बनने से सरकार के ऊपर थोड़ा अगर आप, आप दबाव क्रिएट कर पा रहे हैं तो ज़रूर आपको बरसाती मेंढक बन जाना चाहिए। बाकी रही बात बरसाती मेंढक की और चुनाव के टाइम पे गाती है, तो देखिए क्या है ना कि मेरा काबा ज़्यादा वायरल हो जाता है चुनाव के टाइम पे, तो मैं क्या करूं, बाकी मैं कंटिन्यू गीत लिखती और गाती रहती हूं। तो जो लोग मुझ पे ये बरसाती मेंढक होने का आरोप लगाते हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूँगी कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आपको पता चलता रहेगा कि मेरे कौन से गीत आए। क्योंकि ऐसे फिर एक काबा वायरल होगा तो आपको लगेगा अच्छा एमपी में चुनाव आ गया है क्या, तो वैसे तो काम नहीं चलेगा ना। आप जाइए देखिए कि नेहा हर दो चार दिन पे कुछ ना कुछ लिखती है और कुछ ना कुछ क्रिएट करने की कोशिश करती है, अच्छा चाहे बुरा जो भी है, अपनी तरफ से मैं कोशिश करती हूँ। तो ऐसा नहीं है। और मुझे एक चीज़ और लगता है, चुनाव के ही टाइम पे क्यों, मुझे लगता है चुनाव का टाइम ना बहुत सेंसिटिव टाइम होता है। यही एक टाइम है जब नेताजी अपने बड़की बड़की गाड़ी से और फॉर्चूनर से करियक्का शीशा नीचे करके कहते हैं हमको वोट दीजिएगा, उसके बाद तो पाँच साल वो गायब ही रहते हैं, वो तभी तो दिखते हैं। एक ऐसा टाइम है जब आप अपनी शिकायत सरकारों से दर्ज करा सकते हैं, उसके बाद सुनते नहीं है यार, भेड़ बकरियों की तरह हक दे दिए जा रहे हैं हम लोग। और नहीं सवाल पूछोगे तो और भी दुर्गति होने वाली है।
है ना। तो चुनाव का टाइम बहुत सेंसिटिव टाइम होता है। मुझे लगता है कि इस वक्त हम सबको एकजुट होकर के सवाल पूछना चाहिए कि हाँ भाई घेर देना है आपको, जैसे आप लोगों ने मुझे घेरा है ना, ऐसे ही सबको घेर देना चाहिए।
अच्छा, एक और आपकी एक फेवरेट राइवल हैं अनामिका जी, कवित्री हैं वो भी। वो कहीं किसी मंच पे मैंने सुना था, वो कहती हैं कि आपको हर चीज़ में नकारात्मकता दिखती है, नेगेटिविटी दिखती है, ऐसा करती रहेंगी तो लोग आपको लोक गायिका की जगह शोक गायिका कहने लगेंगे।
मैं तो एक बार ये कहना चाहूँगी कि जो शोक गायिका बोला, आप लोग मेरी तरफ से उनके लिए ताली बजा दीजिए। वो बड़ी इंतजार में है कि कब एक ऐसी पंचलाइन बोले और जनता हूट कर दे। भाई साहब वो जब भी आती हैं मेरे साथ, जब भी मंच पे, तो एक नया शब्द लेके आती हैं। अच्छा, उनके ऊपर दिक्कत क्या हो गई ना, एक बार कोई ऐसे ही मंच था और वहाँ से मैंने उनको सरकारी कवि बोल दिया और भाई लोग हैं, लोगों को पसंद आया, लोगों ने हूट कर दिया, सीटी मार दिया, ताली बजा दिया। अब ये कोई स्क्रिप्टेड तो स्क्रिप्टेड तो था नहीं, या मैंने लोगों को नहीं बोला था कि मैं जब सरकारी कवि बोलूं बस जनता ताली बजा देना आप, ऐसा कुछ नहीं था। वो मतलब बड़ा ही नेचुरली ऐसे हो गया। उसके बाद से वो इतना प्रेशर लेती हैं इस चीज़ का कि कभी मुझे रुदा, मैं बोल देती हूँ ना, वो बोलती रहती हैं रुदाली गायिका, भोपाल के मंच पे कभी शोक गायिका, कभी पता नहीं, अभी अपने चार पांच दोस्तों को भी बोली है कि जहाँ जाना उसको यही बोलना। <laughs> जनता ताली नहीं पीट रही है। मैं जनता से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अनामिका जी जब भी मुझे इस तरीके से बोले तो एक बार ताली बजा के हूट कर देना और मुझे चिढ़ा देना, भाई उन्हें थोड़ी सी शांति, उन्हें थोड़ा रिलीफ मिलेगा। ठीक है, मुझे लगता है कि आपने कहा सिर्फ इनको नेगेटिविटी दिखती है। देखिए, सरकार अपनी योजनाओं को या जो भी उसके अच्छे भले जो भी कार्य हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट के थ्रू बड़ी-बड़ी होर्डिंग लगा के करोड़ों रुपया खर्च करके बताती ही रहती है। वो करती क्या है, यही तो बताती है, मैंने ये कर दिया चलो बोलो थैंक यू, मैंने वो कर दिया चलो बोलो थैंक यू. और जो कुछ छिटपुट काम है ये सरकारी कवि लोग कर देते हैं, सरकार बहादुर की जय, सरकार बहादुर की जय। तो ऐसे में मेरी जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि मैं सरकार के उन नाकामियों को गिनाऊं या उन वादों को गिनाऊं जो इन्होंने पूरे नहीं किए। तो मेरा होना बड़ा ज़रूरी है, है ना। तो आपको नेगेटिव लगे या पॉजिटिव लगे, आप अपनी सहूलियत के हिसाब से मुझे रुदाली गायिका और शोक गायिका जो भी मन में आए कहते रहें। मेरा जो एक लोक गायिका होने के नाते, एक जन कवि होने के नाते जो मेरा फ़र्ज है वो मुझे भली भांति पता है और उससे आप मुझे डगमगा नहीं सकते।
मैंने आपसे कहा था कि एमपी में काबा का नया संस्करण कब आ रहा है, और आया भी, निसंदेह आया। लेकिन उसके बाद एमपी तक पर ही दर्शकों ने पूछा, चूंकि चुनावी राज्य का आप जिक्र कर रही थी, कि वो चुनावी राज्य मध्य प्रदेश तो है, वो Rajasthan क्यों नहीं है, वो चुनाव के बाद आएगा।
देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जब मैंने एमपी में अभी गीत गाया भी नहीं था, मैंने सिर्फ पोस्टर ऐसे करके रिलीज किया था, तभी मेरे ऊपर एक छतरपुर में, एक इंदौर में, एक सीधी में और एक पता नहीं शायद भोपाल में, चार जगह FIR दर्ज हुए मेरे खिलाफ। FIR जब दर्ज होता है तो सिर्फ ऐसे ही नहीं होता है कि एक हेडलाइन बन, बन गई है कि हाँ नेहा सिंह राठौर के खिलाफ FIR दर्ज और बात खत्म। उसके साथ ढेर सारा स्ट्रेस आता है और ढेर सारा पैसा भी जाता है, है ना। और मैं इतनी सक्षम नहीं हूँ, और ये एकदम सही बात है, मेरे तो पति की नौकरी भी छीन ली गई है, है ये एकदम सच्चाई है। और मैं इतनी सक्षम नहीं हूँ कि हाँ भाई बड़े-बड़े वकीलों को अफोर्ड कर सकूँ कि हाँ भाई तुम मेरा ये केस हैंडल कर लेना, वो क्या। हमारे ऊपर जब ऐसी चीज़ें आती हैं ना तो बहुत सारी चीज़ें हमें सोचना पड़ता है। अच्छा वकील को इतना देना है, रूम का रेंट भी देना है, बिजली का पानी का खर्चा सारा देना है। तो जब ये सब चीज़ें हो रही होती हैं ना तो हमारे मन में गुस्सा भी आ रहा होता है। तब का बा का पार्ट वन आता है, फिर एक दिन गुस्सा आता है तो का बा का पार्ट टू आता है, पार्ट थ्री आता है, पार्ट फोर आता है। पार्ट फोर तक आया है, मैं आपको बता रही हूँ। एमपी में मेरे खिलाफ चार चार FIR दर्ज है। तो मैंने सोचा मामा के लिए चार जो गीत है वो बनता है। Rajasthan के लिए ये है, एमपी में मुझे बांध के रख लिया गया है, मैं आपको बता दूं। लगभग हर महीने मुझे वहाँ मेरे वकील बोलते हैं कि आपको जाना पड़ेगा। एक तो देखिए, आपको क्रिएटिव होने के लिए थोड़ा सा फ्री स्पेस चाहिए, ठीक है, क्योंकि मैं ऐसे ही कुछ नहीं बोल दूंगी, उसके लिए मुझे प्रॉपर रिसर्च करना पड़ेगा, उसमें भी आपका टाइम जाएगा, ठीक है। तो Rajasthan को लेकर के मैं रिसर्च कर रही हूँ और Rajasthan का चुनाव अभी बीता नहीं है, तो मैं एकदम ऑन कैमरा ये बोल रही हूँ कि Rajasthan में का बा भी जल्द आ रहा है।
मतलब आ जाएगा चुनाव से पहले। एक सवाल और, चुरहट गई थी क्या आप?
हाँ, चुरहट में गई थी।
कैसा लगा कार्यक्रम?
चुरहट? अच्छा लगा मुझे।
Congress नेता अजय सिंह राहुल का था या किसी संस्था का था?
नहीं, किसी संस्था का नहीं था, अजय सिंह राहुल ने मुझे बुलाया था।
चूंकि वो Congress नेता है इसलिए मैंने पूछा था।
हाँ हाँ, उन्होंने मुझे बुलाया था, कोई दिक्कत नहीं है, BJP वाले बुलाएं, न जाए तो कहिएगा।
मतलब BJP के कार्यक्रम में जाने तैयार है मध्य प्रदेश में?
बिल्कुल बिल्कुल जाऊंगी। वो मुझे बुलाते ही नहीं है महाराज, मैं तो कहती हूँ वो मुझ पे आरोप लगाते हैं, Congress वाले बुलाते हैं जाती हो, बुलाओ तो सही। Congress BJP वालों की अब मैं आपको बात बता दूं, बदलापुर में एक महोत्सव होने वाला था, तो सरकारी टाइप का इवेंट था, मुझे कॉल आया और मैं इससे रिलेटेड आपको दो चार चीज़ें और बताऊंगी, फिर आप समझ पाएंगे कि मेरे साथ ये क्या हो रहा है। और ये सब कुछ एकदम नया नया अनुभव है मेरे साथ, जो एकदम सिंपल सी बात है। आप मुझे बुलाएंगे हम जरूर आएंगे, आपने हमेशा मुझे जब भी बुलाया मैंने कहा मैं जरूर आऊँगी। जो मुझे नहीं बुलाएगा मैं ये थोड़ी कहने जाऊंगी भैया हमको बुला लो, वो वो सब मेरा स्वभाव नहीं है, ठीक है। तो मुझे कॉल आया कि आपको हम बुलाना चाहते हैं, मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, बुलाओ। टिकट विकट भी करके भेज दिया। अब अगली सुबह मुझे जाना है और शाम को मुझे ये फ़ोन करके कह रहे हैं, जो भी संचालक या जो भी आयोजक मंडल से जुड़े हुए लोग रहे होंगे, कोई सदस्य अध्यक्ष जो भी, उन्होंने कहा सॉरी आप नहीं आ सकते और माफ़ करिएगा। मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, क्या वजह है? तो उन्होंने बताया कि फलाने मंत्री जी आ रहे हैं, वीवीआईपी के तौर पे वही हैं। मैंने कहा क्या दिक्कत है, मैं बेरोजगारी के गीत गाऊंगी ना, मैं कौन सा फूहड़ गीत गाती हूँ, मैं तो बेरोजगारी के गीत गाऊंगी। मतलब वही तो नहीं सुनना है उनको, खत्म। बड़े बड़े चैनलों का कॉन्क्लेव होता है और दो बार ऐसा हो, हो गया, अभी पर, दो नहीं बल्कि तीन बार ऐसा हो गया, एकदम सेम वही चीज़ हो रही है कि पहले आपको पांच लोग कोऑर्डिनेट करने की कोशिश करते हैं, मैम वो अपना डिटेल्स भेज दीजिए, वो मैम आपने अभी भेजा नहीं, कितने लोग आएंगे, दो, दो लोग आएंगे, अच्छा स्टे भी होना है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और जब कल है जो भी सेशन चलने वाला है कॉन्क्लेव, तो अगले ही रात को मुझे बोला जाता है सॉरी मैडम। तो यार मुझे आप मत कांटेक्ट करो ना, मुझे बेइज्जत क्यों करते हो इस तरीके से? होता क्या है ना कि आदमी मेंटली फिर तैयार करता है, बैग पैक करता है, चार जगह से अगर कहीं और आपको बुलावा आ रहा है तो हम उसको कहते हैं नहीं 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 हमें वहाँ जाना है। और इसके बाद इस तरीके की चीज़ें, तो ये सच में बड़ा ही मेरे लिए तो गुस्सा जाती हूँ कभी कभी, ये क्यों हो रहा है मेरे साथ। तो BJP वालों से कहिए वो मुझे बुलाएं और मेरे बेरोजगारी के गीत सुने, न गाएं तो कहिएगा कि नेहा ने नहीं गाया।
आप गीत की बात कर रही हैं तो बिहार में आपका एक मजदूरी वाला गीत था करके Delhi में, तो आप पहले वो गीत सुना दीजिए, फिर मैं अगला सवाल आपसे पूछता हूँ।
हाँ हाँ जरूर जरूर। हम्म, भैया हई हम बिहारी बाहर जात बानी हो, कके Delhi में मजूरिया हम कमात बानी हो, कके Delhi में मजूरिया हम कमात बानी हो, एही जकाही के बिहारी लोगवा गारी देवेला, हौ है हौवे जवन सब्जी तरकारी देवेला, दिन में सौ बेर अवकात में न पात बानी हो, कक Delhi में मजूरिया हम कमात बानी हो।
सात महीने हो गए इस गाने को आए हुए जब आपने बिहार के मजदूरों की बात की या बिहार के पलायन की बात की। अब ऐसा लगता है कि जहाँ से नेहा को फेम मिला, जिस जगह ने नेहा को बहुत कुछ दिया, नेहा उस स्टेट को भूल गई। अब उत्तर प्रदेश में का बा, मध्य प्रदेश में का बा, या कुछ ऐसा भी प्रभाव है कि बिहार में सरकार बदल गई तो अब नेहा सवाल नहीं करती।
देखिए, जब चचा भतीजा की सरकार बनी, अब पता नहीं लोग भूल जाते हैं तो मैं याद दिला ही देती हूँ। तो फिलहाल वहाँ पे BJP विपक्ष में है, ठीक है। जब मैंने गाया था तो एनडीए गठबंधन में था, जब मैंने बिहार में का बा का पार्ट वन गाया था। बाद बाद में चचा भतीजा का सरकार बना और उस टाइम मैंने बिहार में का बा पार्ट टू के नाम से रिलीज किया और मैंने उसमें ये लाइन लिखी, शायद अगर मेरे फ़ोन में है तो मैं सुना देती हूँ तो लोगों का जो है भ्रम टूट जाएगा, अगर मेरे पास ऐसे हो तो। मैंने मैं तो लिख के लाई थी कि मैं सुनाऊंगी, मैं मैं एक बार देख लेती हूँ तो मैं बता दूँ कि ऐसा नहीं है मैंने बिहार के लिए गाया हुआ है। महाराज देखिए, वो सोशल मीडिया वाले ट्रोल की बात सुन करके ना आप
बट लेकिन बाकी जगह का का बा याद है, बिहार का भूल गए।
<laughs> नहीं नहीं भूले नहीं है, उसको हम देख रहे हैं। अरे चचा भतीजा एक के हुई है पटीदारी के बात बा, ऐसे कुछ करके चोरी चकारी हिंसा अपहरण के सुगबुगाहट बा, अरे हमारा तो लगाता भैया जंगल राज के आहट बा। बताइए कौन इतना खोल के लिख रहा है जी? तो लिखे तो हैं, क्या करें अब सीना चीर के दिखा दें।
एक चीज़ और ब- ऐसा लग रहा है कि आ, नेहा जैसे जैसे आगे बढ़ रही है ना, नेहा में गुस्सा बहुत आ गया है।
गुस्सा आ गया है।
तमाम मंचों पर अ, कभी माइक फेंकते हुए वायरल हो जाती हैं, कभी दूसरे कवियों को अ, कहें तो एक तरीके से मंच से उनको काफ़ी सुनाती हैं, कभी एंकरों को सुना देती हैं। ऐसा क्या हो रहा है? क्या ये इन एफ I आरों का फ्रस्ट्रेशन है, या सरकार के खिलाफ आप जो लगातार लिख रही हैं ये वो दबाव है, या आपको लग रहा है कि नहीं मुझसे सवाल ऐसे नहीं आ रहे, मुझे घेरा जा रहा है?
ठीक है, बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। कई बार मैं खुद भी आत्ममंथन करती हूँ और मैं अपने इर्द गिर्द अपने दोस्तों से भी पूछती हूँ कि वो तुमने कार्यक्रम देखा उसमें मैं ज़्यादा एग्रेसिव हो गई थी क्या, क्या सचमुच मुझे नहीं होना चाहिए? मैं आपसे भी पूछ रही थी ना, मैं पूछती ही रहती हूँ कि यार वो वाले कार्यक्रम में मैंने कुछ ओवर रिएक्ट कर दिया था क्या? पर जानते हैं सच्चाई ये है ना, अब अपने मुँह मियाँ मिट्ठू नहीं होना चाहूँगी, मुझे लगता है मैं प्यारी बच्ची हूँ, मैं बहुत सीधी बच्ची हूँ, पर मुझे लगता है कि जब मेरे स्वाभिमान पे बात आएगी, जब मुझे झूठा साबित किया जाएगा, जब मुझे जानबूझ के ये कहा जाएगा कि हाँ तुम तो प्रोपेगेंडा करती हो, तुम तो ये करती हो, तुम्हारी तो कोई औकात नहीं, तो मुझे लगता है कि तब ज़रूरी हो जाता है ये बताना, है ना। अग्रेसिव होने की रही बात, तो एक तो मेरा ये बोलने का अंदाज है, मैं बिहार से हूँ, बक बाय कर देने की, तो वो तो एक थोड़ा Delhi वालों को लगता है कि देखो कितनी अजीब सी, मतलब बहुत ही वैसी बात करती है। तो गुस्सैल मैं नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि हाँ जब आत्मसम्मान पे बात आएगी तो गुस्सा तो छोड़िए, हाँ मतलब फिर तो अगर हाथ पांव भी चलाना पड़ा तो हम देख लेंगे।
अच्छा नेहा, माहौल थोड़ा गर्म हो रहा है।
गर्म हो रहा है वहाँ।
अच्छा, आपके का बा को और आपके जितने भी आप पॉलिटिकल लिखते हो या फिर कुछ भी सवाल ऐसे लिखते हो, वो सबने खूब सुने हुए हैं, लेकिन आपकी ज़िंदगी के ना कुछ जो सवाल है वो लोग ज़्यादा उससे रूबरू नहीं है आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में। आपने, आप जब से आए हो आपने अपने हस्बैंड हिमांशु की इतनी तारीफ करी है।
अच्छा हो गया है क्या, उसकी तारीफ कर दिया है मैंने, सोचती हूँ कि ना नाम लूँ।
मुझे लगता है कि यहाँ सब लोग ज़रूर जानना चाहते होंगे कि आपकी और हिमांशु की लव स्टोरी क्या है।
ओ हो हो हो, अरे क्या मैं बोलूँ महाराज, लव स्टोरी, हाँ लव स्टोरी तो है। अच्छा मैं कितना गर्व से ये बात कहती हूँ, और जितनी बार गर्व से सीना फुला के कहती हूँ उतनी बार मेरी माँ दुखी होती है जब जब देखती है। वो कहती है तुम कब सुधरोगी, हो गया ना, एक जगह बोल तो दिया, अब दुनिया भर को बताना जरूरी है कि लव मैरिज था।
और क्या, प्यार किया तो डरना क्या।
अब वो तो मुझे और आपको लगता है ना, मम्मियों को लगता है कि प्यार किया तो फिर भी चार लोगों को बताया ना ना हमारी बेटी ऐसा ना है।
अरेंज मैरिज था। अब मेरी मम्मी सच में, अच्छा सोशल मीडिया पे हम और हिमांशु कमेंट करते रहते थे, अरे हम लोग एकदम सच्ची में प्यार किया तो डरना क्या वाला हाल था। लेकिन मेरा भाई चाहे मेरे कोई रिश्तेदार स्क्रीनशॉट लेके मेरे भाई को भेज देते, देखो कोई फ़ोन करके कह देता अरे बचिया नेहवा तो बिगड़ गई, हाथ से निकल गई, ये सब। तो लव स्टोरी ये था ना कि हम और हिमांशु जो है यही प्रगति मैदान में आई दोनों लोग किताब खरीदने नहीं गए थे। <laughs> खाली वो उसको भी लग रहा था कि मैं किताब खरीदने आई।
वहाँ नाइन्टी परसेंट लोग किताब खरीदने नहीं जाते।
नहीं जाते। मैंने भी यही बोला हिमांशु से, यार हिमांशु यहाँ कोई किताब खरीदने नहीं आता है यार। <laughs> तो फिर हमारा ये था कि यार हम लोग भी किताब खरीदने नहीं आए थे। तो वहाँ से हमारा परिचय हुआ और परिचय से फिर प्रेम हुआ और प्रेम हुआ, इसके बाद घर में बड़ा हमको कुटाई भी हुआ। हाँ, बहुत लात जुत्ते मैंने खाए हैं। मम्मी बहुत नाराज़ थी, मम्मी को हिमांशु नहीं अच्छा लगता था। अच्छा, हिमांशु दाढ़ी वाढ़ी रखते हैं तो मेरी माँ को लगता था कि गुंडा बदमाश है, इससे ये बियाह कर रही है। अच्छा, उसको ये तो लगता था कि मैं बड़ी उदंड हूँ, पर उसके साथ उसको ये भी लगता था कि मैं थोड़ी सीधी भी हूँ, मुझे दुनियादारी की समझ नहीं है, मैं बस ऐसे अपनी ताव में चलती हूँ, पर दुनिया ऐसी है नहीं। तो उसको लगता था हिमांशु बहुत दुष्ट लड़का है, इसको फंसा लिया है। तो मेरी मेरे भैया से भी कहती थी, पापा से भी कहती थी, अरे अंबेडकर नगर का एक लड़का है, देखिए वो कौन जात बिरादर है, पता नहीं कौन जात बिरादर से कह रही है ब्याह शादी करने को लेकर। अच्छा, मेरे गांव में एक ये भी हल्ला है कि मैंने इंटरकास्ट शादी किया हुआ है। हालांकि ऐसा नहीं है, मैं सफाई इस पर नहीं देना चाहती हूँ, पर मैं जस्ट बता रही हूँ कि ऐसा लोग कहते हैं अरे हई बी हई कास्ट से ब्याह कर ले ले, ब्याह हऊ कास्ट से। तो बहुत मुश्किलें थी। फिलहाल अभी सब कुछ शांत है। और मेरी मम्मी प्लीज़ नाराज़ मत होना, अगर तुम देखना तो माफ़ कर देना, मुझे सवाल आते हैं तो मैं क्या करूं।
अब मम्मी खुश है कि दामाद अच्छा मिला है?
अब तो मजबूरी है। अब हिमांशु कहता भइल बियाह मोर करबा का, सरवा के अपने मरबा का। <laughs> तो अभी ठीक है, ठीक है, सब कुछ ठीक है।
नेहा, मैं जब भोजपुरी गाने सुनती हूँ तो सबसे पहले जो गाने आते हैं तो उनका अर्थ निकालने में ही मेरे को विजुअल्स देख के बड़ी मुश्किल होती है। देवरा ढोडी चटना बा, और ठलाली से रोटी बोर के, आ, हमका दुल्हन दुल्हन बना लो ना तो दूसर लेके जाई, ई जवानिया के मजा कौन दूसरे उठाई।
दूसरे लेके जाई,
तो मतलब जब हम अलग-अलग राज्यों के जब मैं संगीत सुनती हूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा जो है वो भोजपुरी में लगता है कि औरतों का किस तरह का चित्रण कर दिया गया है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
तो इस पर आपका क्या सोचना है? जैसे मैं हरियाणा में भी देख रही हूँ तो इंडस्ट्री में बहुत अच्छे-अच्छे गाने बन रहे हैं और वो विश्व की अलग-अलग जगहों पे बज भी रहे हैं, लेकिन भोजपुरी का मैं देख रही हूँ कि पता नहीं है कि कौन से सालों के गाने हम बचपन में अपने सांग में इस, इस तरह के किस्से सुना करते, लेकिन भोजपुरी जो भाषा है ये 2023 में भी ना संगीत में बदला, ना अभिनय में बदला, किसी भी तरीके से हमें कोई सुधार, कोई परिवर्तन नजर नहीं आया। खासतौर पर औरतों की जिस तरीके से वहाँ पर, औरतों का जिस तरह से चित्रण किया जाता वहाँ पे।
बिल्कुल सही कह रही हैं। और इस चीज़ पे मैं भी कई बार विचार करती हूँ और कई बार तो आजकल तो मैं आपको एक बात बताऊं, ये मंच पे स्टेज शो का चलन हो गया है। अरे गहरे नथु खैरे सब स्टेज शो करने लगे हैं और स्टेज पे अब भाई वीडियो में प्रॉपर वो चीज़ें कर रहे हैं, आप समझ पा रही हैं, बड़ी ही अश्लील चीज़ें जो आपको देखने में भी लगेगा कि ये यहाँ पे क्यों चल रहा है और वो लाइव सब कुछ चल रहा है, है ना। देखिए ये मैं भी कई बार सोचती हूँ कि मुझे ये लगता है कि अगर भोजपुरी में चार पांच शब्द, एक लहंगा, एक चोली, लिपस्टिक, काजल, बिंदिया टाइप की चीज़ हटा दिया जाए तो भोजपुरी एक गाना रेडी होने में मुझे लगता है कि बरसों लग जाएंगे और वो रेडी नहीं हो पाएगा।
राजा जी भी हटा
राज, राजा जी भी, हालांकि देखिए <laughs> देखिए राजा जी शब्द कितना सुंदर शब्द है, लेकिन उस राजा जी को, अच्छा एक और बात है कि जो भतार शब्द है वो इतना बेकार शब्द नहीं है जितना भोजपुरी में भतार को बेकार कर दिया गया, वो शब्द बेकार नहीं है।
अच्छा, देवर को भी साथ में,
देवर भाभी के रिश्ते को, अच्छा एक और बात मैं बताऊं, मुझे एक ये बड़ा ही अज-, मतलब ये अलग बात है, ये मेरा इंडिविजुअल ऐसी बात है, मुझे जीजा शब्द से बड़ा नफरत होता है। मैं अपने भी जीजा जी को भैया बोल देती हूँ, भैया नमस्ते, अ, अ, जीजा जी नमस्ते। मेरी मम्मी कहते क्या बोले, भैया थोड़ी लगेंगे यार तुम्हें, जीजा जी हैं। मैंने शायद बचपन से वो जो जीजा साली का रिश्ता भोजपुरी में जो देखा है ना, वो इतना गंदा देखा है कि मुझे यही लगता है जीजा जो बड़े गंदे जगह पे आके ऐसे रंग लगा देता है, वही होता है जीजा। हाँ, मतलब यही किया गया। मेरे लिए भी ये विचार का विषय है, मुझे लगता है कि हम सबको एक साथ मिलकर के इस पे सोचना चाहिए कि ये चीज़ें अगर हैं तो क्यों हैं और इससे निवारण कैसे पाया जाए। मुझे लगता है कि भोजपुरी गाने में अगर एक लड़की को हटा दो ना, गाना बना के दिखा दो, एक लड़की को हटा दो, उसमें क्या होता है, एक नायक होता है, एक नायिका होता है, सो कॉल्ड नायक नायिका, फिर नायक जो है, अ, उसके पूरे देह दशा की जो भी है महिमा मंडन कह लो, चाहे उसका चरित्र का हरण जो भी कह लो, तुम्हारा पेट ऐसा है, तुम्हारा नाभि ऐसा है, तुम्हारा हाथ ऐसा है, तुम्हारा आँख ऐसा, यही बचा है करने को। और भी तो चीज़ें, तो तारीफ करने की और भी तरीके हैं ना। लड़कियों की तारीफ माने बस वही बड़ा, हाँ थोड़ा अजीब तो है, पर पता नहीं इसमें सुधार कैसे होगा। मुझे, मैं, मैं, मैं क्या कहूँ, मुझे तो लगता है बहुत सारे लोगों को एकजुट होकर के इस पे काम करने की ज़रूरत है और बहुत सारे लोगों को ना मिल करके क्रिटिसाइज़ करने की ज़रूरत है। ए फलाने, तुम ये क्या कर रहे हो, ये नहीं होना चाहिए। एक तो पहले वो दम नहीं है लोगों में, लोगों को लगता है कि बस फलाने भैया कर रहे हैं वही मान लेना है, अब इनके इतने व्यूज़ आ गए तो बस उसका प्रेशर ले लेना है कि हाँ भाई इतने इनके तो व्यूज़ आते हैं तो भाई ये तो अपने आप में कुछ चीज़ ही होंगे।
तो कोई भोजपुरी के जो पावर स्टार जो कहे जाते हैं, क्या वो आपकी इन तमाम चीज़ों का बुरा मानते हैं? मैंने आपको कई मंचों पर इस तरह की बातें बोलते हुए देखा है।
पता नहीं, अरे भाई वो लोग लोड नहीं लेते हैं हमारा, लोड लेते तो वो कुछ कम ही कर दिए होते गाना बजाना, उनको कोई लोड नहीं है। और मुझे नहीं लगता कि उन लोगों को, वो लोग, मुझे पता है, मैं कई बार पूछती भी हूँ कि ये बताओ उधर के लोग क्या सोचते हैं मेरे बारे में, मेरे गीतों को लेकर के, तो उनको लगता है बै वो कुछ गाती वाती नहीं है, वो राजनीति करना चाहती है, संगीत में गाना है तो स्टेज पे गा के दिखाए तो जाने कि संगीत है। हाँ तोहरा बड़ा संगीत मालूम बा, हाँ, ऐसे बात करते हैं कि भाई ओकरा संगीत नहीं आता है, उसको कुछ नहीं आता जाता है, स्टेज पे जो गाए वही कलाकार है, उनको यही लगता है। पर मुझे लगता है सोनिया कि भोजपुरी जो है वो जो है वो प्रतिरोध का स्वर है और शुरू से ही इसकी इसका जो स्वभाव रहा है ना वो थोड़ा विद्रोही टाइप का रहा है, झुकेंगे नहीं, है ना। और जो चीज़ें गलत हो रही हैं उसके खिलाफ हम आवाज़ उठाएंगे, हम बेरोज़गारी के गीत गाएंगे, हम सरकारों की आलोचना करेंगे। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मैं पहली कोई गीत लिख रही हूँ, लेकिन वर्तमान में मुझे बहुत कम लोग ऐसे दिख रहे हैं जो सच में भोजपुरी को भाषा के साथ न्याय कर रहे हैं। अदरवाइज तो वही भोजपुरी हमार माई है और माई को चौराहे पे खड़ा करके जान मारे लहंगा ये लखनऊआ तो तुम्हारा लहंगा उठा दे रिमोट से। अपनी माँ का कोई लहंगा रिमोट से उठाएगा और चोली खोलेगा? अपनी बहन के साथ कोई करे, कर, करेगा ये गाना? फटाफट खोल के दिखाओ। नायक क्या देखना चाहता है, है ना? हम सबको इस पे विचार करने की जरूरत है। और, और क्या क्या तो गाने हैं, बेबी बियर पी के नाचे लगली छमक छमक छम, कुर्ती के टूटल बा बटमिया घूमेलू बाजार में मोहनिया, मोहनिया मेरा होम डिस्ट्रिक्ट है, मैं जिसकी बात कर रही हूँ। कुर्ती के टूटल बा बटमिया, बड़ घर के लड़की है बिगड़ल बुझाली साइकिलिया वाली, सटा के देह में जाली साइकिलिया वाली, बबुनी के लागल बा शहर के हवा औरी पड़ाव। मतलब महिलाओं को बांध के रख दिया जाना चाहता है। भोजपुरी गाने अगर आप सुने तो आपको एक तो ये लगेगा कि या तो भोजपुरी की लड़कियां, यूपी बिहार की लड़कियां इतनी दुष्ट हैं कि सच में उनको बाहर ना आने दिया जाए, या तो मतलब पता नहीं क्या चल रहा है। और इससे मुझे भी बड़ा दुख होता है।
आपके बहुत सारे गानों के नीचे मैं कमेंट्स भी देखती हूँ, बहुत बुरे तरीके से आपकी ट्रोलिंग भी होती है। अब बतौर महिला उसका किस तरह से असर होता है और आप इन चीज़ों को किस तरह से हैंडल करती हैं?
देखिए, मेरी ट्रोलिंग तो जो मैं गीत गाती हूँ उस पर तो होता ही है, मेरे चेहरे को लेकर के भी लोग ट्रोल करते हैं। वो कहते हैं मर्द जैसी दिखती है। क्या दिक्कत है, भगवान ने बनाया जैसा बनाया, मैं क्या करूँ? फेस पे इसके इतने पिंपल हैं। अच्छा देखो, लड़कियों को ना डिमोरलाइज करना बड़ा आसान है। हम लड़कियों को थोड़ा फेस के बारे में, पिंपल इम्पल के बारे में बोल दो ना तो हमें लगता है हाय अब तो मैं घर से बाहर नहीं जा सकती ना, मेरे फेस पे पिंपल आ गए हैं। <laughs> तो, तो वो मेरे साथ दिक्कत नहीं। आज भी देखिए, आज मेकअप आर्टिस्ट नहीं आई, फिर भी मैं कॉन्फिडेंट हूँ, मैं कॉन्फिडेंट हूँ। मुझे ये मालूम है कि पिंपल आना जाना सब ये हार्मोनल चीज़ें हैं, तेरह चौदह की उम्र में आता है, तीस तक ख़त्म भी हो जाएगा और नहीं भी होगा तो भी कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक है। हम कोई पेंट की दुकान है कि लाली बिंदी लगा करके एकदम सज के बैठे रहना जरूरी है। अरे कभी हम सज लेंगे जब हमारा मन होगा। ट्रोलिंग होती है और बिना आधार का, बेबुनियाद, उसका कोई आधार नहीं होता है। वो बस वो मान चुके हैं कि उनको ट्रोल करना है और ट्रोल करना है। आप उनसे पूछ लो कि भाई मुझे गाली तुम क्यों दे रहे हो, तो उनके पास जवाब नहीं है। हम गाली देंगे और हम गाली देंगे, है ना। और रही बात की उस ट्रोलिंग को मैं कैसे देखती हूँ, तो सच बात मैं ये बोलूँ कि आज से दो तीन साल पहले जब मैं सोशल मीडिया पे नई नई थी, मैं बहुत घबरा जाती थी, गुस्सैल वाला जो स्वभाव है आके लाइव एक दो लोगों को हड़का देती थी, तुमको तो देख लेंगे हम। लेकिन अब लगता है कि नहीं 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 नहीं, कोई मतलब नहीं है, नज़रअंदाज करो और आगे बढ़ो। और सोशल मीडिया के ट्रोल ने मुझे बहुत मजबूत बनाया है। मैं चाहती हूँ जो भी ट्रोल आर्मी है, आप लगातार मुझे ट्रोल करते रहें और इससे मुझे एक मजबूती मिलती है। मैं बहुत ढीठ लड़की हो गई हूँ। अब तो लगता है कौन गाली लिखा है, ये गाली लिखा है, मैं महाराज थोड़ा हटाओ, इनका तो काम ही है। तो मैं बहुत ढीठ, बहुत मजबूत हो गई हूँ। तो हाँ, इस पे मैं शुक्रिया अदा कर सकती हूँ जितने भी ट्रोल करने वाले लोग हैं। आप करते रहें, मैं मजबूत होती रहूँगी।
नेहा, मैं ये जानना चाहूँगी कि जैसे आपने अभी इतने कॉन्फिडेंटली बोल दिया कि ट्रोलर्स को जो कहना करो मुझे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, लेकिन कई सारे ऐसे जो भी नौजवान हैं स्पेसिफिकली लड़कियों में, जो ऐसे ही आपकी तरह ही सरकार से सवाल करना चाहती हैं, कुछ लिखना चाहती है, बट अगेन उनको डर है कि यार ट्रोल हो जाऊंगी तो मुझे क्या होगा, कल को मैं घर से बाहर नहीं निकल पाऊंगी। जैसे आपके केस में आपके हस्बैंड की जॉब चली गई, आपको इतना कुछ कहा गया, तो उनको भी लगता है कि यार कल को मेरी फैमिली पे बात ना आ जाए। ऐसे लोगों को मोटिवेट करने के लिए कि आगे बढ़ो, आप क्या उन्हें कुछ कहना चाहोगे?
देखिए, आपके माध्यम से मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी, देखो भाई, लाइफ में अगर कुछ भी आप नया करना चाहते हो या बड़ा करना चाहते हो तो भाई थोड़ा रिस्क तो लेना पड़ेगा ना। ऐसे तो नहीं चलेगा कि आप घर में सब कुछ, आपके पति की नौकरी भी रहेगी और आप एक महान क्रांतिकारी भी हो गए हैं। <laughs> ये कैसे हो पाएगा? थोड़ा रिस्क आपको लेना पड़ेगा। और वो है ना कि भाई डर गए तो मर गए। अब हम क्या कर रहे हैं मुझे नहीं पता है, बहुत रिस्क है। मुझे ये पता है इस व्यवस्था में मैं बेहद मामूली लड़की हूँ, मुझे पता है ऐसे बजाएंगे मैं हवा हो जाऊंगी। मुझे बिल्कुल ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है इस चीज़ का कि अरे मैं देश बदल दूंगी, मैं ये क्रांति को, मुझे मालूम है ये बहुत बड़ी ताकत है और मैं कुछ नहीं हूँ, समंदर में एक बूंद समान भी नहीं हूँ, पर मैंने आपको वोट किया है। और क्योंकि मैं संवैधानिक मूल्यों में विश्वास करने वाली लड़की हूँ, क्योंकि अभिव्यक्ति की आज़ादी संविधान ने मुझे दी है, तो सवाल तो आपसे हो के रहेगा। अब FIR करिए चाहे तिहाड़ डाल दीजिए हमको, हमको लोड नहीं है। तो बस वो कॉन्फिडेंस विकसित करना होगा महाराज आपको। डरेंगे तो फिर कैसे काम करेंगे।
नेहा, फुल एकदम full time full permanent politics में आने का प्लान है?
देखिए, अगर फिलहाल की अगर आप मुझसे बात करें, देखिए मैं आज मैं भरोसा करती हूँ, मुझे लगता है आज जी लो के कल का क्या भरोसा।
बट स्टिल, मतलब स्टिल कोई कि ठीक है सोचूंगी, देखूंगी, करूंगी।
नहीं, वही तो मैं कह रही हूँ ना कि अभी बिल्कुल दूर दूर तक मैंने नहीं सोचा है कि मैं पॉलिटिक्स में आऊँ। मैं भोजपुरी गीत लिखना चाहती हूँ, गाना चाहती हूँ। अदरवाइज कहीं से आपको तो अभी तो समझ में आ ही गया, तो तीन साल से गीत लिख रही हूँ, गा रही हूँ, तो अभी नहीं कुछ सोचा है वैसे।
अरे महाराज, वोट पाने के लिए या लोगों के बीच जाने के लिए मैं वैसी लड़की नहीं हूँ बिना सिर पा के ही फलाने का लहर है मुझे वोट दे दीजिए। अरे मेरा अपना इंडिविजुअल भी कुछ पर्सनैलिटी होनी चाहिए कि वोट ऐसे ही मांगने चले जाएं, मुझे शर्म आ जाएगी महाराज, मैं नहीं जा पाऊंगी। किस मुंह से मैं वोट मांगू, कैसे मैं आपको भरोसा दिलाऊं, है ना? तो अभी वो चीज़ मेरे अंदर नहीं है।
आ, नेहा जी, अभी भोजपुरी गानों पर बात हुई तो आपने कहा तारीफ़ के लिए और भी शब्द इस्तेमाल किए जा सकते हैं, तो तंज कसने के लिए भी और भी शब्दों का इस्तेमाल किया जा सकता है। Arvind Kejriwal के बंगले पर आपने गाना लिखा, बोल आपके थे कि मफलर वाले का बंगला। अब वो मफलर पहनते हैं, उस ज़माने में पहनते थे, सर्दी लगती होगी उनको इसलिए पहनते थे। अब आपने गाना लिख दिया मफलर वाले बंगला, तो Arvind Kejriwal का पहली बात तो बंगला है नहीं, सरकारी बंगला है, कल को कोई और मुख्यमंत्री बनेगा वो आकर उसमें रहेगा। तो क्या बैलेंस करने के लिए आपने वो गीत लिखा कि भाई लोग मुझे ना कहें मैं सिर्फ BJP वालों के लिए ही उनके खिलाफ ही गीत लिख-, लिखती हूँ, उनकी सरकार के खिलाफ?
ठीक है, देखिए एक चीज़ होती है कॉमन सेंस, और भगवान ने एक गिफ्ट दिया है इंसान को, तो वो बस उसको कभी-कभी खोल लेना चाहिए और समझ लेना चाहिए। मुझे लगता है कि हाँ, नहीं मैं सच में बता रही हूँ इस चीज़ को कि भाई इसका कहाँ पे यूज़ करना है। जब मैं मफलर वाले के बंगला की बात कर रही हूँ, अब फलनवा को बुझा गया, बस बात ख़त्म, हमारा लिखना सार्थक हो गया। अब केकर बंगला है नहीं बंगला है वो आपस में बात करिए। हमने बात कह दी, साहेबावा के देबो चुनी चुनी गारी, और आपके चेहरे पे एक स्माइल आ गया, बात कन्वे हो गई, और यही है साहित्य, बात खत्म, यही है सटायर। अब आगे क्या जानना है, आगे मुझे किसी का नाम नहीं लेना है। आप समझते हैं हम जो गाते हैं, बात खत्म महाराज, यही है सटायर, वही है। आप भी बुझ गए, हम भी बुझ गए, सांप भी मर गया, लाठी भी ना टूटा, बात खत्म।
नेहा जी, अभी बात चल रही थी भोजपुरी में अश्लीलता की, तो अभी लास्ट के जो गाने आपने कुछ एग्जाम्पल के तौर पे बताए, इत्तेफाक से वो एक जिन्होंने गाया वो अभी BJP में हैं और कद्दावर नेता हैं, सांसद हैं, <laughs> उनके बारे में क्या कहना है?
देखिए एक सटायर मारा, हंस दिया लोगों ने।
उनके, उनके बारे में आपका क्या कहना है, मतलब मेरा ये सवाल,
किसी के इंडिविजुअल में नहीं जाना चाहूँगी।
क्योंकि बात अश्लीलता की हो रही थी और
उन गानों का मैंने जिक्र किया। मैं आपको एक घटना बताती हूँ। हम लोग साइकिल से कोचिंग जाते थे भैया, और हम तीन सखियाँ थे और हम तीनों लोग साथ में कि हाँ छः बजे उठ के हमें कोचिंग जाना है, और तीनों लोग साइकिल चला के जाते थे, ठीक है। अच्छा, हम तीनों बहुत बोल्ड थे, ऐसा नहीं है कि हम लोग डरते वरते थे, लेकिन फिर भी थे तो हम लड़की ही ना। और, और कुल मिला के दसवीं में हमारी उम्र चौदह पंद्रह साल, पंद्रह सोलह साल यही रही होगी। तो मुझे याद है एक पुलिया था, वहाँ पे अक्सर एक गांव है भरे गाँव, वहाँ के चार पांच लुच्चे बैठे रहते थे और हमें उनसे डर लगता था। वो सिगरेट खा के पान खा के थूक रहे हैं और उनसे डर लगता था। ये लगता था ना कि ये तो आदमी को समझाओ भी तो बात इसको समझ में नहीं आएगी। और वो हमेशा हमें टॉन्ट करता था, कभी किसी को आंख मार देता था, कभी किसी को कुछ बोल देता था। एक बार क्या हुआ ना, ऐसे भरी दोपहरी थी, ठीक है, दोपहर का टाइम था, एक डेढ़ बज रहा था और बड़ा टापू सा इलाका है, उधर कोई आता जाता भी नहीं। चार पांच लड़के आए और ये गाना गा के हमें छेड़ रहे थे, बड़ घर के हम हम साइकिल से जा रहे हैं और वो ये बात कह रहे हैं, बड़ घर के लड़की हो बिगड़ल बुझाली साइकिलिया वाली, सटा के देह में जाली साइकिलिया वाली। तो हमें ये गाना गा के छेड़ा गया है, है ना। तो हमें लगता है, फिर जब आप ये बात कहते हैं कि बबुनी के लागल बस शहर के हवा और पढ़ावा, कहनी कि गाँवे में नौवा लिखा, आप तो कई महिलाओं का, कई लड़कियों का करियर खा जा रहे हैं। चार माई बाप को आप घूम घूम के बता रहे हैं कि अरे इसको मत भेजना बाहर पढ़ने के, क्योंकि शहर की हवा लग जाएगी। आप, और सही बात यह है, मुझे नहीं बाहर भेजा गया पढ़ने के लिए, तो मैं कह सकती हूँ कि हाँ ये गाने जिम्मेदार तो हैं ही कहीं ना कहीं। और हाँ, मेरी मम्मी कहती थी नहीं नहीं जवान लड़की सांप की तरह होती है आस्तीन के, और शहर का हवा लग जाएगा। होता है अपने गांव में लड़कियों के बारे में यही बात कहा जाता है ना, अरे शहर जा रही हो, क्या कर रही हो, कौन जाता है, हॉस्टल में रहोगी, नहीं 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 वो सब पता नहीं लड़कियां हॉस्टल में शराब पीती, हॉस्टल में सब लड़कियां शराब पी रही हैं, हमारे यहाँ ऐसे ही चलता है, हॉस्टल में लड़कियां सब शराब पीती हैं, बदमाशी करती हैं, ऐसे बड़ा है। तो ये क्या आप कह कह के बताना चाह रहे थे? तो हाँ है दिक्कत। बाकी इंडिविजुअल मुझे किसी से व्यक्तिगत तौर पे कोई दुश्मनी नहीं है, कोई नाराज़गी नहीं है, वो मिले चाहे कोई भी मिले, मैं बड़े ही प्यार से मिलूंगी।
आरोप प्रत्यारोप से अलग नेहा जी, पहले तो छठ पे कुछ सुना दीजिए, उसके बाद एक सवाल भाषा को लेकर के है।
छठ का गीत तो हड़बड़ी में गाया जाने वाला गीत नहीं है, लेकिन मैं फिर भी सुनाती हूँ आपको। एक तो वही बार बार बोलना भी अजीब लग रहा है कि गला खराब है, गला लग रहा है बड़ू बड़का गवैया हो गई हूँ। हम्म, का चही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकत जाए, बनी ना महादेव कहरिया, दौरा घाटे चाहूँ पाए, बहंगी घाटे चाहूँ पाए।
आपने भाषा को लेकर के, अश्लीलता को लेकर के कई बातें कही। भोजपुरी में इसका एब्सोल्यूट कारण नहीं मिलता। आप देखिए, ऐसा नहीं है, हिंदी सिनेमा के साथ साथ भोजपुरी सिनेमा भी समानांतर चली। इवन आप देखें पुराने जमाने में चले जाएं तो शैलेंद्र के बोल आते थे भोजपुरी में। इवन आप देखिए तो हेलन जी इतनी मशहूर नृत्यांगना उस पर काम करती थी उस इंडस्ट्री में आकर के, जब तब भोजपुरी इंडस्ट्री नहीं था। गिरमिटिया मजदूरों की समस्या उस भोजपुरी इंडस्ट्री में उठाई जाती थी। एब्सोल्यूट कारण तो नहीं है, सवाल बहुत है नेहा जी, क्या कारण मानती हैं इसका?
देखिए, इसके तो हाँ कई सारे कारण हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे अभी जो हम लोग नीचे चर्चा कर रहे थे ना बैठ करके, तो उसमें मुझे एक बात जो सबसे सटीक बात लगी कि देखिए हिंदी जो है ना वो अकादमी की भाषा है, ठीक है, और उसमें बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारा क्या बोलते हैं, उसमें बहुत सारी पत्रिकाएं हैं, बहुत सारे उसके उत्सव होते हैं, चार पैनलिस्ट को बुलाया जाता है, फलाने क्या लिख रहे हैं, वर्तमान में समाज में क्या हो रहा है हिंदी को लेकर या सिनेमा को लेकर के या लेखकों को लेकर के, किताब कहानियों को लेकर के विचार विमर्श होता है। मुझे अगर मैं सही हूँ तो आप अभी जाने वाले हैं उसी विमर्श में सुनने सब कुछ। भोजपुरी को लेकर के ऐसा कुछ भी नहीं है, है ना, कोई क्रिटिसाइज करने वाला नहीं है, कोई क्रिटिक नहीं है। चार लोग बैठ करके एक मंच लगा करके विमर्श नहीं करते हैं, चार बौद्धिक लोग या चार पढ़े लिखे लोग जो समाज को एक अलग नज़रिए से देखते हैं या, या कोई एक व्यापक दिशा देना चाहते हैं। तो एक वो चीज़ है कि उसमें लोग नहीं हैं। अगर वो होते तो शायद खुल के बात आती, डिस्कशन होता, समझ में आता कि हाँ ये रीज़न है। एक तो उस चीज़ का है, बस एक आदमी है वो गा रहा है पावर स्टार टाइप का, ट्रेंडिंग स्टार टाइप का, और आजकल के लड़के को आज सोशल मीडिया का दौर है।
आपने हिमांशु के बारे में काफ़ी जिक्र किया, आपके पति हैं। जब उनकी नौकरी गई तो बहुत ज़्यादा बातचीत ये हुई कि साहब की नोटिस आया था इसलिए नौकरी गई, लेकिन Vikas Divyakirti जो Drishti IAS के फाउंडर हैं, उन्होंने कहा ये निरा जो है कोइंसिडेंस है, उनकी नौकरी एक दिन पहले जा चुकी थी और बाद में नोटिस आया।
अब देखिए मैं यहाँ पे बोलूँ कि अब अभी इसी बतिया पे मैं बोल देती हूँ कि मैं महाराज क्यों झूठ बोलना, और कहिए तो मैं आपको FIR का क्या बोलते हैं नोटिस की कॉपी दिखा दूंगी, वो किस डेट को आया है।
वो भी डेट का ही जिक्र करते हैं।
हाँ नहीं तो मैं भी डेट का ही बता रही हूँ। अभी इस बार तो मैं लेके नहीं आई हूँ, अगली बार मैं आऊँगी तो मैं लेके आऊँगी। और फिर किस दिन उनसे रिजाइन मांगा गया मैं आपको बता दूँ। आज, आज हिमांशु को नोटिस आया और ट्विटर पे मैंने शाम तक अपलोड भी कर दिया था, सबको पता था। और अगली सुबह ग्यारह बारह बजे उनको कॉल करके बुलाया गया। मैं झूठ क्यों बोलूँगी यार, मुझे नहीं पानी है सहानुभूति किसी से। हाँ मैं कह सकती हूँ झूठ बोल रहे हैं, अरे उनसे कहिए कि हाँ दिखा दे कब हुआ था, तो मैं दिखा दूँ कि हाँ किस दिन मुझे नोटिस आया था। आज नोटिस आया और कल सुबह उनसे रिजाइन मांगा गया, और यही सच्चाई है, और सिर्फ यही सच्चाई है।
आखिर में आ, सबसे ज़्यादा ज़रूरी, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, क्योंकि इस समय पांच राज्यों के चुनाव हैं, का बा आप लिख रही हैं, तो आपको जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी लगता है का बा,
जो सबसे ज़रूरी लगता है,
आपको लग रहा है कि इस, इस विषय पर सबसे ज़्यादा काम होना चाहिए?
एक अभी जो नया गीत
Rajasthan छत्तीसगढ़ वाला सुनाएंगी तो बहुत अच्छा लगेगा।
हाँ उसके लिए तो अभी मुझे लिखना होगा। आहा कितना अच्छा से बोलते हैं आप, एकदम ट्रोल कर देना चाहते हैं, सटायर कर देना चाहते हैं।
सटायर।
ओहो हो। मैंने एमपी में का बा का पार्ट फोर लिखा है, मैं वही आपको सुना करके। अरे मामा राज में लाडली बहना के संग भइल अंधेर बा, बीस साल से छटल अंधेरा होखे वाला सबेर बा। अरे का बा एमपी में का बा, किसानन के बदहाली पर भाई नाही करत केहू बात बा, चुकभुक चुकभुक बिजली पानी मामा के सौगात बा, नकली बीज मिलावटी खाद भाई भर भर के भी कात बा, एही से किसान फांसी लटके जहर माहुर खात बा। अरे मामा ई मौतन में तोर खून से रंगल हाथ बा। अरे का बा एमपी में का बा, गांव में नल जल योजना बिजली बिल के कारण बंद बा, पानी के बा परेशानी ये मामा सूखा से सब तंग बा, हैप्पीनेस इंडेक्स में मामा एमपी सबसे पीछे बा, मानवता सूचकांक में अरे एहू में सबसे नीचे बा। का बा एमपी में का बा? सीमेंट लोहा भइल बा महंगा, टैक्स बढ़ल बा सरकारी, थरिया से बाहर बा भैया दाल रोटी या तरकारी, नून असतुआ आटत नइखे ई कैसन बा लाचारी, गरीब इहाँ गरीबे रह गईले अमीर भइले व्यापारी। अरे का बा एमपी में का बा? अरे फर्जी नर्सिंग फर्जी स्टाफ, आयुष्मान में करोड़ों साफ, अरे एमपी की जनता है मामा अब की बार ना करेगी माफ। का बा एमपी में का बा? अरे मामा गैंग परदेसवा के गंभीर बीमारी बा, सर्वे कहत बा मामा के विदाई के तैयारी बा। का बा एमपी में का बा?
बहुत बहुत धन्यवाद, आप आए, आपने इतना वक्त दिया और आपका एक्सपीरियंस अगर आपको बताना है निर्मम तरीके से तो बता दीजिए।
नहीं देखिए, मैंने वो पहले ही बता दिया था कि मुझे यहाँ अपनी मौसी का घर लगता है। मैं यहाँ आती हूँ, इंद्रमोहन सर से कहती हूँ सर मुझे कुछ समोसा खिला दीजिए, हाँ मुझे सैंडविच खिला दीजिए, मुझे ब्लैक कॉफ़ी पिला दीजिए। और सच में मुझे यहाँ बहुत अच्छा लगता है, एकदम पूरा पारिवारिक माहौल। यहाँ मैं सबको जानती हूँ, बेबे वो बैठी हुई है, वो भी कितनी प्यारी है, तो बहुत अच्छा लगा।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you so much.